नमस्कार दोस्तों, सत्रह अगस्त को जो पीजीटी का एग्जाम हुआ था, आइए उसका आंसर की देख लेते हैं। यह सीरीज बुकलेट सीरीज ए है और यह भूगोल का पेपर है। आइए हम लोग देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। इसमें दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो इसमें लक्षद्वीप, दमन एवं दीव, पुडुचेरी तीनों सुमेलित है, जबकि चंडीगढ़ इसमें सुमेलित नहीं है। तो एक का राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला है कि सिलूरू ऊर्जा, सिलूरू ऊर्जा संयंत्र संबंधित है। तो सिलूरू ऊर्जा संयंत्र जो है आपका जल ऊर्जा से संबंधित है। ठीक, जल ऊर्जा से संबंधित है और यह आंध्र प्रदेश में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध पुस्तक मैन स्प्रिंग ऑफ सिविलाइजेशन किसने लिखी है? मैन स्प्रिंग ऑफ सिविलाइजेशन यह लिखी है हंटिंगटन महोदय ने। आपका इसमें डी राइट आंसर हो जाएगा। आपका चौथा क्वेश्चन है कि द पीपल ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? द पीपल ऑफ इंडिया के लेखक हैं हर्बर्ट, सर हर्बर्ट रिस्ले। कौन है? Sir Herbert Risley. आइए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं कि द्राक्षा कृषि क्या है? द्राक्षा कृषि या विटीकल्चर, द्राक्षा कृषि या विटीकल्चर क्या है? तो द्राक्षा कृषि या विटीकल्चर है अंगूरों का उत्पादन। राइट आंसर भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक कथन सत्य है? विशिष्ट आर्थिक मंडल एक भौगोलिक प्रदेश है तथा इसकी आर्थिक विधियां नियम है। विशिष्ट आर्थिक मंडल का एक प्राकृतिक प्रदेश था, इसकी प्राकृतिक विधियां नियम है। विशिष्ट आर्थिक मंडल का मुख्य उद्देश्य स्थानीय व्यापार को प्रोत्साहन करना है। विशिष्ट आर्थिक मंडल का ध्येय कृषि उत्पादन को प्रगति करना है। इसमें आप देखेंगे इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, क्योंकि ये भारत का पहला और एशिया का पहला ये निर्यात को बढ़ाने के लिए किया गया प्रयास है। इसको उन्नीस सौ छप्पन में कांडला में स्थापित किया गया था। ठीक है, कांडला में इसकी स्थापना की गई थी। इसका राइट आंसर छः का डी हो जाए, ए हो जाएगा, सॉरी ए हो जाएगा। इसमें सातवां है क्वेश्चन है कि कासमास किसने लिखा था? कासमास जो लिखे थे वो थे हम्बोल्ट महोदय। सेवन का बी राइट आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिक तंत्र शब्दावली का प्रयोग किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? तो यह है टांसले महोदय, बी।
नौवां का है कि निम्नलिखित में से किसने उद्योगों की स्थापना का सिद्धांत प्रस्तुत किया? उद्योगों की स्थापना का सिद्धांत अल्फ्रेड वेबर महोदय, नौ का बी। अगला क्वेश्चन है, चीन की नब्बे परसेंट मिट्टी है डी लोयस एवं जलोढ़ मिट्टी। इसमें अगला क्वेश्चन है ग्यारह, ग्यारह है आपका, भूगोल एक क्षेत्रवर्णी विज्ञान है, यह कथन है। भूगोल एक क्षेत्रवर्णी विज्ञान है, यह कथन किसकी है? यह है हेटनर महोदय, इलेवेंथ का सी। भूगोल एक क्षेत्रवर्णी विज्ञान है, यह कथन हेटनर महोदय जी का है। अगला क्वेश्चन आपका है मिलान वाला है, इसमें आप देखेंगे मिलाएंगे कि अल्बर्ट डी मांजिया फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता हो जाएंगे और रे, एफ रेडजल जो है आपके जर्मन भूगोलवेत्ता हो जाएंगे। ठीक, छोटा कर दे रहे हैं इसको। इसमें एच जे मैकिंडर ब्रिटिश भूगोलवेत्ता, आई बोमेन इसका अमेरिकन संप्रदाय हो जाएगा। तो इसको आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, राइट आंसर सी हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन शाकाहारी घटक है? निम्नलिखित में से कौन एक शाकाहारी घटक है? तो इसमें आपका हो जाएगा हिरन। ठीक, हिरन आपका सही हो जाएगा। विश्व में ऊर्जा संकट का समाधान क्या है? विश्व में ऊर्जा संकट का समाधान वैकल्पिक ऊर्जा, वैकल्पिक ऊर्जा मतलब आपका चौदह का ए सही हो जाएगा। वैकल्पिक ऊर्जा के द्वारा विश्व में ऊर्जा संकट का समाधान किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रमुख नगर की अवधारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? प्रमुख नगर की अवधारणा यह है जेफरसन महोदय, जेफरसन महोदय के द्वारा प्रमुख नगर की अवधारणा दी गई थी। फिर अगला क्वेश्चन है कि भारतवर्ष में, भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा होती है, तो ये आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, सोलह का ए, पश्चिम घाट, हिमालय क्षेत्र और मेघालय में। अगला सत्रहवां क्वेश्चन है आपका, सत्रहवां क्वेश्चन है, क्षेत्रीय विभेदन की संकल्पनाओं को कहा जाता है। तो इसको क्षेत्रीय विभेदन की संकल्पनाओं को जीव भूविस्तार कहा जाता है, कोरोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, सत्रह का बी। अठारह क्वेश्चन आ जाएगा आपका, किन वनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है? किन वनों को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है? ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वन वाले वन हो जाएंगे। इसमें आपका अमेजन बेसिन ये सब आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ये प्रतिपादित किए थे वेगनर महोदय, उन्नीस का सी। वेगनर महोदय उन्नीस सौ बारह में महाद्वीप विस्थापन सिद्धांत को प्रतिपादित किए थे। अगला क्वेश्चन आपका मिलाने वाला है बीसवां, इसको मिला लीजिए।
मिलाएंगे तो इसमें तटतलवासी जो हो जाएंगे आपका मृत सागरी जीव, ठीक है, तटतलवासी मृत सागरी जीव हो जाएगा। उसके बाद आगाध सागर जो आपका शैवाल प्रकार के जीव में चला जाएगा। उसके बाद आपका टेरिडोपाज उस जो है प्लवक मोलस्क जीव के कोष में चला जाएगा और डायटम उस जो है आपका मृत्तिका अंशयुक्त अत्यंत सूक्ष्म पौधों के अवशेष में, मतलब देखा जाए तो इसका राइट आंसर बीस का ए हो जाएगा, राइट आंसर ए हो जाएगा, बीस का ए। अगला क्वेश्चन है आपका कुजबास क्षेत्र है, ये कुजबास क्षेत्र कहाँ है? कुजबास क्षेत्र कोयला से संबंधित है, यह रूस में पड़ता है। रूस का साठ परसेंट कोयला यहीं निकाला जाता है। इसमें अगला क्वेश्चन बाईस, डब्ल्यू वी लेवी द्वारा प्रस्तुत घूर्णन फिसलन परिकल्पना निर्माण से संबंधित, किससे निर्माण संबंधित? ये हिमगह्वर है आपका, क्या है? हिमगह्वर। बाईस का बी, बाईस का बी है। और तेईस, तेईस का है किस नगर को भारत का मानचेस्टर कहते हैं? देखिए इसमें मानचेस्टर जो कहते हैं अहमदाबाद, तेईस का, तेईस का डी, तेईस का डी आपका राइट हो जाएगा। तेईस का डी, अहमदाबाद को भारत का मानचेस्टर कहते हैं, जबकि मुंबई को भारत का कॉटन पोलिस के नाम से जाना जाता है। अगला है इनमें से किसे भूगोल का जनक कहा जाता है? तो इनमें से किसको भूगोल का जनक कहा जाता है? एरेटोस्थनीज, एरेटोस्थनीज को भूगोल का, व्यवस्थित भूगोल का जनक कहा जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है कि मेट्रोलॉजिका नामक पुस्तिका किसने लिखी है? मेट्रोलॉजिका नामक पुस्तिका ये आपके लिखे हैं अरस्तु, पच्चीस का ए अरस्तु। छब्बीस, छब्बीस है आपका उष्मा का हस्तांतरण को कहा जाता है। तो इसमें देखेंगे उष्मा का हस्तांतरण जो है तीनों अवस्थाओं से, संचालन, संवहन, ऊर्जा विकिरण। लेकिन इसमें अगर मुख्य रूप से देखा है इसमें विद्युत चुंबकीय हस्तांतरण जो होगा आ, हमारे हिसाब से ज़्यादा सही होगा, छब्बीस का डी। अगला सही, अगला क्वेश्चन है सत्ताईस, सत्ताईस का तिब्बत पठार के ऊपर क्षोभ मंडल के मध्य भाग पर 500 मिली बार स्तर पर तापीय प्रतिचक्रवाती दशाएं ग्रीष्मकालीन मानसून के समय उत्पन्न होती हैं, यह सही है। अगला है कि आर कारण क्या है कि तिब्बत पठार उच्च तली ऊष्मा स्रोत के रूप में कार्य करता है, ये भी दोनों सही है। इसका राइट आंसर आपका ये हो जाएगा, राइट आंसर ये हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, अट्ठाईस का है कि टेहरी बांध किस टेहरी बांध संगम पर स्थित है, मतलब किस नदी पर बना हुआ है। टेहरी बांध जो आपका है, टेहरी बांध, टेहरी बांध आपका भागीरथी तथा भिलंगाना नदी पर, आपका अट्ठाईस का बी सही हो जाएगा, टेहरी बांध, भागीरथी और भिलंगाना। अगला क्वेश्चन दिया है कोट वाला है, इसको थोड़ा छोटा कर दें, कोट वाला, कोट वाला दिया है निम्नलिखित कथनों की जांच कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें दिया है दक्षिणी दोलन का वाकर परिसंचरण से घनिष्ठ संबंध है। गिलबर्ट वाकर भारतीय मौसम विज्ञान सेवा के अध्यक्ष थे, ये भी सही है। दक्षिण दोलन का सकारात्मक सूचकांक निर्बल व्यापारिक पवनों का सूचक है, यह भी सही है। दक्षिण दोलन का नकारात्मक सूचकांक दक्षिण सूचकांक हिंद महासागर में उच्च दाब एवं पूर्वी प्रशांत महासागर में निम्न दाब इंगित करता है, यह सही है। तो इसको अगर आप देखेंगे उनतीस का उनतीस का आपका डी सही होगा। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तीनों चारों सही हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और जो आपका सुझाव उसको आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, महासागरों का औसत वार्षिक तापमान कितना होता है? तो महासागरों का औसत वार्षिक तापमान इस फारेनहाइट में पूछा है तो ये होता है तिरसठ फारेनहाइट, तीस का ए सही होगा। ठीक, और उससे डिग्री सेल्सियस पूछता है तो सत्रह दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान होता है महासागरों का। फिर अगला क्वेश्चन दिया है, हरित क्रांति शब्दावली का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो हरित क्रांति शब्दावली का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ए डॉक्टर विलियम गैडे महोदय हैं। इकतीस का ए, इकतीस का ए राइट आंसर हो जाएगा। विलियम डॉक्टर विलियम गैडे महोदय जी हैं। ठीक है, ये पूर्व संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी के निदेशक रह चुके हैं। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है आपका, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत में किस वर्ष लागू किया गया? तो भा, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम तेईस मई उन्नीस सौ छियासी को संसद द्वारा पारित किया गया। तो उन्नीस सौ छियासी आपका राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तैंतीस, निम्नलिखित भाषाओं में सुनामी शब्द किस भाषा से संबंधित है? सुनामी भाषा जो है आपका जापानी भाषा संबंधित है, सी राइट आंसर हो जाएगा। कालगुरली विख्यात है, कालगुरली स्वर्ण उत्पादन के लिए, चौंतीस का ए। पैंतीस, सर हर्बर्ट रिस्ले द्वारा भारतीय प्रजातियों को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया था? सात, पैंतीस का सी। छत्तीस, अच्छा मतलब कह रहा है कि किस अक्षांश को तापी भूमध्य रेखा कहा जाता है? तो किस अक्षांश को आप देखेंगे कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तर, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण कर्क और मकर रेखा जो होते हैं तापी तापी भूमध्य रेखा के अंतर्गत आते हैं, लेकिन उसमें राइट आंसर साढ़े तेईस डिग्री नहीं दिए, तो इसमें बीस डिग्री उत्तरी अक्षांश मतलब छत्तीस का डी आपका राइट होगा।
सैंतीस, भौगोलिक चक्र समय की वह अवधि है जिसके अंतर्गत एक उत्थित भूखंड अपरदन के प्रक्रम द्वारा एक आकृति विहीन समतल मैदान में परिवर्तित हो जाता है। यह कथन किसका है? यह कथन है डेविस महोदय। सैंतीस का सी, ये डेविस महोदय जी का है। इसमें दिया है सेवराय पहाड़ियाँ स्थित हैं। अड़तीस का है सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तमिलनाडु। अड़तीस का डी। इसमें उनतालीस, उनतालीस है गरजने वाला चालीसा किस प्रकार के पवनों से संबंधित है? ये गरजने वाला चालीसा जो है आपका दक्षिणी गोलार्ध की पछुआ पवन। उनतालीस का सी। चालीस, चालीस दिया है मध्य प्रदेश में चंबल नदी घाटी एक उदाहरण है। ये है उत्खात भूमि, उत्खात भूमि का उदाहरण। चालीस का ए। इकतालीस, इसमें दिया है पेट्रोलॉजी किसका विज्ञान है? पेट्रोलॉजी जो है आपका शैलों का विज्ञान है। इकतालीस का ए। बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो इसमें डी हो जाएगा आपका नर्मदा नदी। इसमें दिया है तिरालीस का कोकस कीलिंग बेसिन कहाँ स्थित है? कोकस कीलिंग बेसिन हिंद महासागर में स्थित है। ठीक है, अगला है चौवालीस, इन्फ्लुएंस ऑफ जियोग्राफिक इन्वायरमेंट नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है सेम्पुल महोदय ने। चौवालीस का बी। पैंतालीस, यह किसका कथन है कि मानव ने अपने सामंजस्य में प्रकृति के द्वारा निर्धारित की गई सीमाओं को एक पद और आगे बढ़ा दिया है? तो अभी तो ये क्लियर नहीं हो पाया, लेकिन जहाँ तक उम्मीद है ये ईसैया बोमेन का है। पैंतालीस का डी, पैंतालीस का डी। इसको अब आंसर के आने के बाद ही पता चलेगा सही आंसर। छियालीस, भूगोल में अपवादवाद के जनक कौन कहे जाते हैं? तो इसमें है कांट महोदय जी। छियालीस का बी, कांट महोदय। और दिनारिक प्रजाति कहाँ निवास करती है? तो दिनारिक प्रजाति मुख्य रूप से आल्प्स प्रदेश में निवास करती है। तो इसमें आल्प्स नहीं दिया है, मतलब इसका आंसर सैंतालीस है स्विट्जरलैंड जो है, क्योंकि स्विट्जरलैंड आल्प्स प्रदेश में ही पड़ता है। इसमें दिया है अड़तालीस, डेल्टा केम परिणाम है। डेल्टा केम जो है हिमनद निक्षेपण से संबंधित है। अड़तालीस का ए। उनचास, निम्न में से कौन सा एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है? तो मानव भूगोल का उपागम आप देखेंगे अन्वेषण तथा वर्णन जो है मानव भूगोल का उपागम नहीं है। उनचास का डी। इसमें दिया है देखिए वर्षा स्तरीय का एक उदाहरण है। वर्षा स्तरीय बादल जो है किसके मध्य आता है, किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है मध्य मेघ के अंतर्गत। पचास का बी। ठीक है, इसमें इक्यावन दिया है प्लेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। तो प्लेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग टोजो विल्सन महोदय ने किया था। इक्यावन का डी।
बावन दिया है, जापान देश के अंतर्गत सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो जापान देश के अंतर्गत सबसे बड़ा द्वीप जो है आपका होन्शू द्वीप, बी राइट आंसर। तिरपन, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम प्रतिवेदन 2015 के अनुसार 188 देशों के मानव विकास सूचकांक में भारत का क्या स्थान है? तो इसमें राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस। अगला क्वेश्चन है चौवन, गंगा के मैदान एवं दक्कन का पठार के मध्य निम्न में से कौन सा पर्वत आपस में बांटने का काम करता है? तो इसमें आपका विंध्यन हो जाएगा, बी राइट आंसर बी। चौवन बी। पचपन दिया है कि पश्चिमी घाट को इस नाम से भी पुकारा जाता है, किस नाम से? सह्याद्री श्रेणी। पचपन का डी। इसमें दिया है छप्पन, theory of the earth with proofs and illustration का लेखक कौन है? तो ये है हट्टन महोदय, छप्पन का बी। इसमें दिया है सत्तावन, सत्तावन है भू अभिनतियों को चारों ओर से घेरने वाले दृढ़ भूखंड को कोबर द्वारा नाम दिया गया है, इसको क्रेटोजन इन्होंने नाम दिया था क्रेटोजन, सत्तावन का डी। अगला है संपोषणी विकास अवधारणा किस वर्ष में प्रकाश में आई? तो आपका अट्ठावन का हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे। तो इसमें अगला दिया उनसठ, बिग इंच पेट्रोलियम पाइपलाइन किस देश में संचालित होती है? तो आपका उनसठ का बी हो जाएगा, यूएसए। ठीक है। अगला है साठ, पैन प्लान की संकल्पना, ये पैन प्लान जो है एस सी क्रिकमे महोदय द्वारा दिया गया है। ठीक है, एस सी क्रिकमे महोदय और किंग महोदय द्वारा पेडी प्लान की संकल्पना दी गई है। साठ का डी सही हो जाएगा। इकसठ, इकसठ है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कौन सा क्षेत्र है? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्र का है अड़सठ, इकसठ का डी, पश्चिमी हिमालय, हाँ सॉरी पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट है। बासठ, भारत में राष्ट्रीय जल नीति कब प्रारंभ की गई? तो भारत में राष्ट्रीय जल नीति 2012 में प्रारंभ की गई। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इंडोनेशिया में निम्न में से कौन सी जलवायु पाई जाती है? तो इंडोनेशिया में विषुवतीय जलवायु पाई जाती है, बी, तिरसठ का बी। चौंसठ, भूदृश्य के परिमार्जन में मनुष्य अंतिम कारक है, यह कथन किसका है? तो यह है सावर महोदय, चौंसठ का सी। इसमें दिया है पैंसठ, शैल सरिता शब्दावली संबंधित है। शैल सरिता जो है आपका भूमिगत जल, चूना पत्थर वाले प्रदेश में जब नदियाँ भूमिगत होकर बहने लगती हैं तो उसको शैल सरिता की संज्ञा दी जाती है। पैंसठ का आपका हो जाएगा बी। छाछठ, छाछठ है क्वेश्चन की जैव विविधता हॉटस्पॉट शब्दावली का प्रयोग सर्वप्रथम निम्न में से किसके द्वारा किया गया? तो ये ए है, नॉर्मन मायर के द्वारा। इसमें सड़सठ है, झूम क्या है? झूम खेती की एक पद्धति है, ठीक है। सड़सठ का डी। अड़सठ, अड़सठ मिलाने वाला दिया है। मंगला जो है आपका 2004 हो जाएगा, नाहरकटिया उन्नीस सौ तिरपन हो जाएगा, बदरपुर उन्नीस सौ चौवन हो जाएगा और डिगबोई जो है आपका एक में चला जाएगा। तो मतलब डी का एक कहाँ पर है? बी सी में है। तो मतलब आपका आप मिलाएंगे तो यहाँ पर आपका <clears throat> Mangla ए का तीन, ए का तीन किस में है? सी में है, ठीक है। तो आपका सी सही हो जाएगा, राइट आंसर सी हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अवधि सबसे लंबी है? तो इसमें सबसे लंबी जो है आपकी इयोन है, ए, राइट आंसर ए हो जाएगा। सत्तर, आधुनिक समुद्र विज्ञान के प्रणेता कौन है? आधुनिक समुद्र विज्ञान के प्रणेता जो है जॉन मरे हैं, ए। इकहत्तर, इकहत्तर में दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक आरोही क्रम में है? आरोही, आरोही मतलब बढ़ते क्रम में है। आ, क्रम में सागरी जल में विद्यमान लवण के प्रतिशत को सही प्रदर्शित करता है। तो इसमें आपका राइट आंसर जो है आपका देखेंगे बी हो जाएगा। बी मतलब सबसे ज़्यादा, सबसे कम समुद्र में पहले कैल्शियम सल्फेट पाया जाता है, फिर मैग्नीशियम सल्फेट, फिर मैग्नीशियम क्लोराइड, सबसे ज़्यादा सोडियम क्लोराइड, इसलिए आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। बहत्तर, बहत्तर, पृथ्वी पर कौन सा कारक सूर्याभिताप के वितरण को प्रभावित नहीं करता है? तो इसमें राइट आंसर डी हो जाएगा। भूमिगत जल जो है आपका सूर्याभिताप को प्रभावित नहीं करता, बाकी तीनों प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन भूगोलवेत्ता ब्रिटिश भूगोलवेत्ता है? तो इसमें पीटर हैगेट महोदय जी हैं ब्रिटिश भूगोलवेत्ता। तिहत्तर का बी, तिहत्तर का बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में कॉफी का शीर्ष उत्पादक राज्य है? इसमें कर्नाटक हो जाएगा, चौहत्तर का बी। पचहत्तर, पचहत्तर है काष्ठ मैदान उदाहरण है। काष्ठ मैदान आपका युगोस्लाविया का मैदान से संबंधित है, ठीक है। छिहत्तर, निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो इसमें आपका गुजरात हो जाएगा, डी। सतहत्तर, पृथ्वी के आंतरिक भाग में ऊष्मा जनन का मुख्य कारण क्या है? तो इसमें रेडियो सक्रिय पदार्थों तथा गुरुत्व बल के तापीय ऊर्जा में परिवर्तन से, मतलब सतहत्तर का ए हो जाएगा। नीली क्रांति से आशय क्या है? नीली क्रांति का मतलब होता है मछली पालन, मछली पालन, ठीक है। अठहत्तर का ए, नीली क्रांति मछली पालन संबंधित है। आपका है हेरोडोटस निवासी था, हेरोडोटस जो आपके हैं यूनान के हैं, ठीक है। उन्यासी का सी, हेरोडोटस यूनान के हैं।
डिमांजिया ने मकानों को वर्गीकरण किस आधार पर किया है? देखिए इसका हमें राइट आंसर तो नहीं पता है, लेकिन जहाँ तक हमारा अनुमान है यह निर्माण सामग्री के आधार पर होगा। अस्सी का बी। ठीक है, अगर आप लोगों को अस्सी का राइट आंसर मालूम है तो कमेंट कर कर सकते हैं। इसमें अगला दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? बेंगुला प्रशांत महासागर की ठंडी धारा है, नहीं, यह अटलांटिक महासागर की है। कर्क एवं मकर रेखाओं के मध्य अधिकतम महासागरीय लवणता पाई जाती है, ये भी सही नहीं है। इसमें दिया है सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में हो तो लघु ज्वार आता है। ठीक है, ये गलत है। सूर्य चंद्रमा पृथ्वी एक सीध में हो तो लघु ज्वार आता है, ये भी गलत है। सूर्य ज्वारी, सॉरी फ्रेंड, इसको हम देख लिए थे कि ये असत्य है, ये देख लिए। इसमें राइट आंसर आपका बी होगा। कर्क एवं मकर रेखाओं के मध्य अधिकतम महासागरीय लवणता पाई जाती है, मतलब इक्यासी का आपका इसमें बी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। समुद्र में डूबे महाद्वीप के महाद्वीप के भाग को कहा जाता है। तो इसमें देखिए महाद्वीपीय मग्न ढाल भी समुद्र के अंदर डूबा रहता है, महाद्वीपीय मग्न तट भी डूबा रहता है। ठीक है, महासागरीय कटक है, लेकिन ये तो महाद्वीप का भाग नहीं है, तो इसलिए अगर जहाँ तक मेरा अनुमान है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ए होगा। ठीक है, बयासी का ए। तिरासी है आपका रिफ्ट घाटी परिणाम है, रिफ्ट घाटी जो है आपका भ्रंशन का है। ठीक है, तिरासी का बी, रिफ्ट घाटी भ्रंश के द्वारा निर्मित होती है। अगला है किसी भी सेवा के लिए जनसंख्या सीमा देहरी की सही व्याख्या निम्नलिखित में से कौन सा कथन कौन सा कथन करता है? तो इसमें दिया है अधिकतम दूरी जो लोगों को सेवा का उपयोग करने के लिए तय करनी पड़ती है, ये सही नहीं। सेवा को प्रारंभ करने की न्यूनतम दूरी, ये भी सही नहीं है। सेवा के लिए आवश्यक न्यूनतम जनसंख्या, इस सेवा के लिए जो आवश्यक न्यूनतम जनसंख्या है आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, पचासी पचासी शीतोष्ण चक्रवात किन अक्षांशों के मध्य उत्पन्न होते हैं? शीतोष्ण चक्रवात आपका पैंतीस से पैंसठ डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश पे विकसित होते हैं। पैंतीस पचासी का ए। इसमें दिया है ओजोन परत अवस्थित है, ओजोन परत जो आपका है समताप मंडल में है। ठीक है, समताप मंडल में, छियासी का डी।
वितली मैदान, वितली मैदान क्या है? गहरे सागरी मैदानों को वितली मैदान कहा जाता है। सत्तासी का डी है। अत्यधिक विस्तार भूमि निक्षेप में पाए जाते हैं, तो अत्यधिक विस्तार भूमि निक्षेप अगर देखा जाए प्रशांत महासागर में पाया जाता है, ये पूर्वी द्वीप समूह के पास, ठीक है, अट्ठासी का सी। नवासी, सागर द्वीप गंगा सागर पर स्थित है। सागर द्वीप जो है आपका बंगाल खाड़ी के महाद्वीपीय मग्न तट पर स्थित है, ठीक है, नवासी का ए। नब्बे, वायुमंडल की परतों से निचली परत कौन सी है? वायुमंडल की परतों में निचली परत कौन सी है? इसका आपका जो परिवर्तन मंडल है, परिवर्तन मंडल या क्षोभ मंडल यही है, ठीक है, नब्बे का बी परिवर्तन मंडल, ठीक है। अगला है एंथ्रेसाइट है। एंथ्रेसाइट क्या है? कोयला है, इक्यानवे का ए। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, तो इसमें आप मिला लीजिए। काली या श्याम क्रांति क्या है? पेट्रोलियम उत्पादन से हो जाएगा। पीली क्रांति तिलहन से, बादामी क्रांति आपका मधुमक्खी पालन, वर्तुल, वर्तुल मतलब राउंड क्रांति क्या है आपका आलू से हो जाएगा, ठीक है। इसमें ए का चार किसमें है? ए का चार, तो मतलब आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला है टक फार्मिंग। टक फार्मिंग किससे संबंधित है? टक फार्मिंग आपका साग सब्जी से, तिरानवे का ए। विली विली क्या है? विली विली एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो ऑस्ट्रेलिया में आता है, चौरानवे का ए। पंचानवे, विश्व में निम्न में से किस देश में सर्वाधिक यौन अनुपात पाया जाता है? तो ये आपका सोवियत रूस हो जाएगा, पंचानवे का डी। छियानवे, छियानवे युर्त घर है, युर्त घर किसका है? किर्गिज का, छियानवे का बी। यह टीजीटी में भी क्वेश्चन आया था। सत्तानवे, भारत के लौह इस, इस्पात संयंत्रों के उत्तर दक्षिण निम्नलिखित क्रमों में कौन सा सही है? तो इसका आपका पहले नंबर बोकोर, बोकारो हो जाएगा, फिर बर्नपुर, जमशेदपुर, राउरकेला, अर्थात आपका सत्तानवे का ए राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठानवे, इनमें से कौन सी तरंगे चट्टानों को संकुचन और फैलाव लाती है? तो इसमें आपका धरातली तरंग जो है खतरनाक होती है, अट्ठानवे का सी, ठीक है। इसमें है आपका विश्व में सबसे प्राचीन नगरीकरण का प्रमाण कहाँ मिलता है? तो ये आपका मेसोपोटामिया में है, ठीक है। कहाँ पर? मेसोपोटामिया में विश्व में सबसे प्राचीन नगरीकरण के प्रमाण मिलते हैं। इसमें आप देखेंगे कोपेन की स्कीम के अनुसार हंड्रेड क्वेश्चन है। कोपेन की स्कीम के अनुसार बी एच डब्ल्यू एच प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इसको हमने मिलाया, लेकिन राजस्थान का अगर बात किया जाए तो यहाँ पर बी एस एच डब्ल्यू और बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू पाया जाता है, जबकि यहाँ पर बी एच डब्ल्यू एच दिया है तो इसका सही आंसर राजस्थान ही होगा। ठीक है, सौ का ए। फिर आपका है एक सौ एक, एक सौ एक का रुको और जाओ निश्चयवाद प्रतिपादन किसने किया था? तो रुको और जाओ निश्चयवाद एक सौ एक का डी हो जाएगा आपका, टेलर महोदय। ठीक है, इसमें आपका है सही कूट का चयन करें। ठीक, सही कूट का चयन करें। इसको एक रुपताबाद हट्टन महोदय जी हैं, आधार तल पावेल, यही दो से मिला लीजिए तो आपका हो जाएगा ए का दो और बी का एक, अर्थात आपका ए ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक सौ दो का ए राइट आंसर हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है एक सौ तीन, एक सौ तीन है कि निम्नलिखित में कौन सा एक कथन सत्य है? भारत के महानगरों एवं संनगरों की जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि हो रही है, ये सही है। चारों महानगर मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली में देश के पचासी परसेंट से अधिक संपन्न लोग निवास करते हैं, ये भी लगभग सही है। संनगरों में निर्धनता, बेरोजगारी, असुरक्षा तथा अपराध की दर उच्च होती है, ये भी सही है। इसमें महानगरों एवं संनगरों में नगरीय सुविधाओं तथा आधारभूत सुविधाओं का पर्याप्तता है, फलतः जीवन आनंददायक है। जबकि नगर उगर में आप देखेंगे वहाँ पर ज़्यादा समस्याएं देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो इसका अनुमानित उत्तर डी होगा। ठीक है, अनुमानित उत्तर डी होगा, एक सौ तीन का डी। बुशमैन होटेनटॉट प्रजाति संबंधित है। बुशमैन होटेनटॉट प्रजाति जो है निग्रोइड प्रजाति संबंधित है, एक सौ चार का ए। मत्स्य उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है। मत्स्य उत्तरी अमेरिका का उत्तर पूर्वी तट जो है मत्स्य उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है, एक सौ पाँच का ए। एक सौ छः कहाँ स्थानांतरण कृषि को मिल्पा कहा जाता है? यह मध्य अमेरिका में स्थानांतरण कृषि को मिल्पा कहा जाता है, एक सौ छः का ए। अगला एक सौ सात है आपका, उड़ीसा के सुपर साइक्लोन चक्रवात उन्नीस सौ उन्नीस के पश्चात चक्रवात अधिकतम पवन की गति मापी गई। इसको अगर आप देखेंगे इसमें आपका जो फेलिन है, फेलिन दो हज़ार तेरह का आया था, इसमें गति दो सौ पंद्रह से दो सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इसमें हमारे चल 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 रही थी, तो फेलिन आपका डी सही हो जाएगा, एक सौ सात का डी। एक सौ साठ, एक सौ आठ है आपका, अत्यधिक गहराई परत में जमने वाली मैग्मा को क्या कहा जाता है? इसको सील बोलते हैं। ठीक है, एक सौ आठ का बी। संयुक्त राज्य अमेरिका के मिसिसिपी में लोएस के निक्षेप को क्या कहते हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में मिसिसिपी के निक्षेप को एडोब बोलते हैं, एडोब। एक सौ नौ का ए, एडोब। विश्व का प्रमुख व्यापारिक समुद्री जलमार्ग नहीं है। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो पनामा नहर और न्यूजीलैंड महामार्ग जो है यहाँ से व्यापार कम होता है। ठीक है, तो एक सौ दस का डी होगा।
एक सौ ग्यारह, निम्नलिखित में से भारत के किन जिलों में सबसे बड़ी अभ्रक मेखला पाई जाती है? तो इसमें सबसे बड़ी अभ्रक मेखला का देखेंगे आ, सलेम और धर्मपुरी, सलेम और धर्मपुरी जो है आपका राइट है। एक सौ ग्यारह का सी। आपका एक है, एक प्लेट का दूसरे प्लेट के नीचे खिसकने की प्रक्रिया को कहा जाता है, इसको दोस्तों सबडक्शन मतलब अवनयन कहा जाता है, ठीक है। एक सौ बारह का बी। एक सौ तेरह, सारगैसो सागर किस महासागर का हिस्सा है? ये सारगैसो सागर जो है उत्तरी अटलांटिक महासागर का हिस्सा है। एक सौ तेरह का ए। अगला दिया है सुमेलित करेंगे, निम्नलिखित कौन सा एक सीमेंट कारखाना सुमेलित नहीं है? देखिए इसका हमें राइट आंसर मालूम नहीं है, फिर भी बता अनुमान लगा सकते हैं एक सौ चौदह का ए होगा, ठीक है। इसका राइट आंसर नहीं मालूम है, आप लोगों को अगर जानकारी हो तो कमेंट करें, ठीक है। एक सौ पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? उत्तरी गोलार्ध की औसत लवणता दक्षिणी गोलार्ध से कम है। गल्फ स्ट्रीम यूरोप के उत्तर पश्चिम तट पर लवणता बढ़ा देती है, ये भी सही है। प्रति चक्रवाती दशाएं लवणता घटा देती हैं, ये भी सही है। भूमध्य सागर के पूर्वी भाग में पश्चिमी भाग की तुलना में अधिक लवणता पाई जाती है, ऐसे जबकि ये आपका उत्तरी गोलार्ध की औसत लवणता दक्षिणी गोलार्ध से कम नहीं है, जबकि ये ज़्यादा है, यही असत्य है। एक सौ पंद्रह का ए हो जाएगा, ठीक। आपका एक सौ सोलह सोलह देखते हैं। एक सौ सोलह है, वातावरण नियतिवाद का विचारधारा का जन्म कहाँ हुआ था? वातावरण नियतिवाद, ठीक है, तो ये कहाँ पर हुआ था? ये जर्मनी में हुआ था, ठीक है। एक सौ सोलह का ए। एक सौ सत्रह गल्फ स्ट्रीम है, गल्फ स्ट्रीम एक खाड़ी की धारा है, ठीक है। खाड़ी में नद, खाड़ी में एक नदी है, एक महासागरीय धारा है। जेट स्ट्रीम का दूसरा नाम है, एक धरातली पवन है, तो एक महासागरीय धारा है, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम क्या है? एक महासागरीय धारा है। एक सौ सत्रह का बी। अगला है आपका एक सौ अठारह। एक सौ अठारह संयुक्त राज्य अमेरिका में टार्नेडो को क्या कहते हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका में टार्नेडो क्या कहते हैं? ट्विस्टर बोलते हैं। एक सौ अठारह का ए, ठीक। भूगोल में अंधयुग की अवधि क्या है? भूगोल में अंधयुग की अवधि तीसरी सदी से बारहवीं सदी है। एक सौ उन्नीस का सी। एक सौ बीस, उत्तरी अमेरिका में प्रथम वार्षिक भू आकृति विज्ञान वेत्ता किसे कहा जाता है? अगर देखा जाए तो भू आकृति विज्ञान के क्षेत्र में सबसे बढ़िया काम डेविस महोदय जी की हैं, ठीक है, तो इसलिए इसका राइट आंसर एक सौ बीस का सी हो जाएगा। एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में आप देखें कि निम्नलिखित में कौन सा युग ठीक सुमिलित नहीं खाता है। इसमें देखेंगे तो आर ई डिकिंसन जो प्रॉब्लम ऑफ Geography है इसके लेखक तो किर्क हैं, ठीक है, तो इसलिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा।
एक सौ इक्कीस का सी। एक सौ बाईस, यार्डंग एक स्थलाकृति है, यार्डंग एक वायु भूदृश्य है, ठीक है, एक सौ बाईस का ए। एक सौ तेईस, एक सौ तेईस मिस्र में गर्म व शुष्क हवाओं को क्या कहा जाता है? मिस्र में गर्म व शुष्क हवाओं को खमसेन बोला जाता है, ठीक है, एक सौ तेईस का डी। अगला है, भारत का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन है? तो सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह मुंबई है आपका। एक सौ चौबीस का बी। एक सौ छब्बीस का, एक सौ चौबीस का बी है। एक सौ पच्चीस, भारत अमेरिकी समाजशास्त्री लेविस मेमफोर्ड ने नगरों के विकास की कितनी अवस्थाएं बताई है? तो इन्होंने कितनी अवस्थाएं बताई है? छह अवस्था। एक सौ पच्चीस का ए। दोस्तों इसमें जो भी क्वेश्चन आपको त्रुटिपूर्वक लगे और आपको अगर उसका आंसर मालूम है तो उसको कमेंट कर दीजिए, और आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने में आ, सर्च करने में ज़्यादा मेहनत करना पड़ा। और हम इसका पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दे रहे हैं, जहाँ से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।